हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ आप सभी को अपने चैनल पे। तो आज मैं आप लोगों के साथ में ये देखिए एक पुरानी Nighty है, उसी का मैं Reuse करके बहुत ही काम का चीज़ बनाने वाली हूँ। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। जो लोग चैनल पे नए हैं ना, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए एक पुरानी Nighty है, कॉटन की Nighty है, तो इसी का मैं यहाँ पे इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो इस तरीके से अच्छे से इसको फैला लेना है और डबल में रखने के बाद इस तरीके से मैं मेजर कर ले रही हूँ सीधा करते हुए। तो यहाँ पे ना इसकी जो मेजरमेंट है वो तेईस बाई पंद्रह इंच है। तो इसी हिसाब से आप अगर बड़ा बनाना चाहते हैं तो और बड़ा भी इसका साइज रख सकते हैं। मैं यहाँ पे जितना बड़ा बना रही हूँ उसी का मेजरमेंट बता रही हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से बराबर करते हुए हमें मार्किंग कर लेनी है। और नीचे के साइड से जो मोहरी वाला जो ज्वाइंट था, यानी कि मोहरी वाला था, उसको मैं कट करके हटा ली हूँ। उसके बाद ही मैं माप ली थी, नापी थी। अब ये देखिए इस तरीके से डबल में फोल्ड करते हुए ही इसको कट कर लेना है। तो एक ही साथ दो पीस यहाँ पे निकल जाएगा। और ये देखिए नीचे से जो मोहरी है, जो मोटा है, उसको मैं इस तरीके से कट करके हटा दूंगी। मोहरी के बाद ही मैं मार्किंग की थी। और साइड से जो ज्वाइंट है उसको भी इस तरीके से कट करते हुए, सीधा करते हुए हमें कट कर लेना है। तो सीधी पीस हमें इस तरीके से रेडी कर लेना है कट करके। तो ये देखिए यहाँ पे दो पीस कट हो चुका है, एक पीस हमें और कट करना है। तो उसी Nighty के कपड़े में से एक पीस और यहाँ पे मैं कट करूँगी। मोहरी को फिर से हटा देना है। और इसका जो मेजरमेंट है उसका हमें रखना है बारह बाई पंद्रह का। और ये जो बारह बाई पंद्रह वाला है उसका एक पीस ही कट करना है। देखिए हम महिलाओं के पास जैसे घर का काम ख़त्म करने के बाद दोपहर में थोड़ा बहुत टाइम बच ही जाता है और जीरो कॉस्ट से एक भी रुपया इसमें खर्च नहीं हुआ है, बस थोड़ा सा मेहनत लगा हुआ है और बहुत ही काम का चीज़ घर पे ही बन करके रेडी हो जाता है। और इस तरीके से अगर हम काम करते हैं तो जो पुराने हमारे कपड़े होते हैं वो भी Reuse हो जाएगा और उससे कुछ न कुछ काम की चीज़ें तो बन ही जाएगी। तो यहाँ पे मैं वही काम कर रही हूँ, दोपहर का टाइम है तो वही मैं उस टाइम को यहाँ पे यूज करके कुछ काम का चीज़ बना रही हूँ। अब इसको भी मार्किंग करने के बाद कट कर लेना है। ध्यान रहे ये एक पीस ही लेना है। अब इसी के साथ हमें लेना है ये देखिए राइस बैग, जो चावल आता है वो चावल की जो बोरी हमारे घरों में पड़ी होती ही है तो उसी का यहाँ पे इस्तेमाल करना है। अगर आप चाहें तो जो आटे की जो पैकेट आती है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसका नीचे से जो ज्वाइंट था वो कट करके हटा लेना है और साइड से जो ज्वाइंट है उसको भी एक तरफ से कट करना है। एक ही साइड से कट करेंगे, दोनों साइड से कट नहीं करना है। अब इस तरीके से कट करने के बाद जो चावल की बोरी है उसका एक बड़ा सा पीस आ जाएगा सामने हमारे कट करके, कट करने के बाद।
अब इसी के ऊपर हमें जो दो बड़ा वाला पीस जो हम कट किए थे Nighty का, उसको रख करके कट करना है। एक एक पार्ट अलग से हम निकालेंगे। तो ये देखिए एक पार्ट में Nighty वाला जो कपड़ा है उसको रख करके बॉडी पे अच्छे से सेट करते हुए रखना है और इसको पिन लगा दे रही हूँ मैं। देख ले सकते हैं आप किस तरीके से मैं पिन लगा रही हूँ। और पिन लगाने के बाद इसको बॉडी को कट कर लेना है। पिन लगाने से क्या होगा कि साथ के साथ अटैच भी हो जाएगा, इससे सिलाई लगाने में भी आसानी होगी और कटिंग करने में भी आसानी हो जाएगी। तो देखिए इस तरीके से हमें कट कर लेना है बॉडी को। और इसी तरीके से जो और दोनों पार्ट है उसको भी बॉडी के साथ अटैच कर लेंगे पिन लगा करके और कट कर लेना है। बॉडी पे कपड़े को रख करके हमें कट कर लेना है। ये देखिए यहाँ पे दोनों में मैं नीचे बॉडी लगाई हूँ और पिन के साथ ही अटैच हो चुका है। अब इसको क्या करना है कि चारों तरफ हमें सिलाई लगाना है। वो छोटा वाला पार्ट है उसको भी वैसे ही करना है सेम तरीके से। अब इसके ऊपर मैं देखिए सिलाई लगा रही हूँ। यहाँ पे अगर आप चाहें तो सिंपल चारों तरफ बस सिलाई लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे चार या पाँच इंच की दूरी रखते हुए सीधी सीधी लाइन में सिलाई लगा दूंगी। तो यहाँ पे सीधी सीधी सिलाई लगा देना है बस। अगर आपको इसमें दिक्कत होती है तो बस चारों तरफ से सिलाई लगा दें। अब ये देखिए पूरे पे सीधी सिलाई लगा करके तैयार हो चुका है। अब चारों तरफ से इसको इस तरीके से मोड़ना है और सिलाई लगा देना है। देख सकते हैं इस तरीके से चारों तरफ से मोड़ते जाना है और चारों तरफ सिलाई लगा लेना है। सेम तरीके से और दोनों जो पार्ट है उसको भी हमें रेडी कर लेना है। इसी तरीके से तीनों पार्ट रेडी कर लेना है। और ये देखिए तीनों पार्ट यहाँ पे रेडी हो चुका है। छोटे वाले पीस में मैं आटे की जो पन्नी आती है उसका इस्तेमाल की हूँ। और ये देखिए दोनों जो बड़ा वाला पार्ट है वो है। तो चारों तरफ से सिलाई लगने के बाद अच्छे से फिनिशिंग आ गया है और मजबूती भी आ गई है। अब इसमें ना तो हमें चैन की ज़रूरत है, ना अंदर से लाइनिंग की ज़रूरत पड़ी है और ना फॉर्म की ज़रूरत पड़ी है। तो बिना एक रुपये खर्च किए हुए थोड़ी सी सूझबूझ और थोड़ा सा मेहनत लगा करके हम कोई ना कोई चीज़ तो बना ही सकते हैं। अब ये देखिए जो सबसे बड़ा वाला पार्ट है उसका एक पार्ट हमें लेना है और इसको इस तरीके से इसका सेंटर निकालना है। सेंटर पे एक मार्किंग कर देनी है, दोनों साइड में किसी भी साइड आप मार्किंग कर सकते हैं। अब उसके बाद ये जो छोटा वाला पीस है उसको भी इसी तरीके से सेंटर में एक मार्किंग करनी है, इसके ऊपर भी ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल सेंटर में एक मार्किंग कर लेना है। अब इस मार्किंग को इस तरीके से बिल्कुल सेंटर में दोनों का सेंटर मिलाते हुए रखना है और स्टिच कर देना है। ये देखिए सेंटर से सेंटर मिला लेना है।
अब यहाँ पे मैं एक पिन लगा दूँगी ताकि सिलाई लगाते समय बिल्कुल भी कपड़ा इधर उधर खसके नहीं और आसानी से काम हो जाए। अब यहाँ से लेकर के यहाँ तक सिलाई लगानी है। अब ये देखिए सिलाई लग चुका है, इस तरीके से कुछ ये अटैच हो चुका है। अब इसके ऊपर जो बड़ा वाला दूसरा पीस है उसको रखना है। देख सकते हैं किस तरीके से मैं रखी हूँ। अब इस तरीके से रखने के बाद तीन साइड इसमें सिलाई लगाना है, नीचे के साइड, ऊपर के साइड ओपन रहेगा। ये देखिए जो ऊपर है यहाँ पे सिलाई नहीं लगानी है, ये ओपन ही रहेगा। और तीनों साइड, नीचे के साइड और दोनों साइड बगल में, वहाँ पे हमें सिलाई लगा लेनी है। अब ये देखिएगा सिलाई लग चुका है, ऊपर वाले पार्ट ये जो है वो ओपन ही है और बाकी तीन साइड सिलाई लग चुका है। अब नीचे के साइड से जहाँ से सिलाई लगा है वहाँ से हमें चार बाई चार इंच का निशान लगाना है, यानी चार इंच लंबाई में और चार इंच ही चौड़ाई में निशान लगानी है। ये देखिए इस तरीके से कॉर्नर पे निशान लगाना है, इससे इसका बेस बनेगा। अब ये जो चार चार इंच का जो मैं निशान लगा रही हूँ, जहाँ से बगल से सिलाई लगा हुआ है ना, तो सिलाई का मार्जिन छोड़ने के बाद ही मैं निशान लगाई हूँ। दूसरी साइड भी इसी तरीके से हमें मार्किंग कर लेनी है। ये देखिए बगल से जो सिलाई मार्जिन है वहाँ से छोड़ करके मैं निशान लगाई हूँ, नहीं तो अगर हम पूरा लेंगे तो फिर बाद में जब हम इसको सिलेंगे तो वो कम पड़ जाता है और अच्छे से नहीं बन पाएगा। ये देखिए यहाँ पे मैं मार्किंग की हूँ, अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा है मगर मार्किंग किया हुआ है। अब इसको कट कर लेना है। कट करने से पहले जो छोटा वाला पीस है उसका भी ध्यान दें, कहीं साथ साथ वो भी ना कटे, तो इसीलिए उसको बाहर के साइड निकाल लेना है। दूसरी साइड भी इसी तरीके से कट कर लूँगी। ये देखिए छोटा वाला पीस मैं बाहर की तरफ निकाल रखी हूँ। ये देखिए दोनों साइड जो है वो कट हो चुका है। अब इस तरीके से हमें पकड़ना है और सिल देना है, इसी से इसका बेस बन के रेडी हो जाएगा। अब ये जो मार्जिन है सिलाई वाला जो पट्टी लगा हुआ है उसको इस तरीके से ऐसे रखेंगे और सिल देंगे, नहीं तो फिर ज़्यादा मोटा हो जाएगा तो सिलाई नहीं लगेगा। अब ये देखिए गाइस यहाँ दोनों साइड सिलाई लग चुका है बेस वाला। अब इसके ऊपर हमें पट्टी लगा देनी है ताकि फिनिशिंग आ जाए और कहीं से धागा ना निकले। तो जिस तरीके से हम पट्टी लगाते हैं बस सिंपल उसी तरीके से हमें पट्टी लगा देनी है।
ये देखिए इस तरीके से पट्टी लगानी है, सेम तरीके से दोनों साइड हमें पट्टी लगा देनी है। बाकी कहीं और पट्टी लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो हम चारों तरफ से कपड़े को मोड़ कर सिले हैं ना, उसी से अच्छे से फिनिशिंग आए। इसको पलट लेना है। अब ये देखिए इस तरीके से पलटने के बाद इसका कुछ लुक आ रहा है। अब ये जो है, जो छोटा वाला पीस है, ये ढक्कन का काम करेगा, ये ढक जाएगा। जब हम इसमें, मैं इसको बनाई हूँ कपड़ा रखने के लिए, जो डेली वेयर के कपड़े होते हैं ना, उसको रखने के लिए यूज करूँगी। तो इसमें कपड़ा रखने के बाद जो इस तरीके से बना हुआ है छोटा वाला, इसको इस तरीके से पलट देंगे तो ये कवर हो जाएगा, तो धूल मिट्टी से बच जाएगा और कपड़े जो है वो गंदे भी नहीं होंगे। और ये बहुत ही काम का चीज़ बन करके रेडी हो चुका है। ये देखिए मैं यहाँ पे इसमें कपड़े भर रही हूँ। और वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थोड़ा सा भी अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। जो भी इस तरीके का वीडियो देखना पसंद करते हैं, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और इसी तरीके का वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को ऑन करके और ऑल पे क्लिक ज़रूर कर लीजिएगा गाइस। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरीके का वीडियो देखने के लिए मुझसे जुड़े रहिए। फिर मिलूंगी एक और नए वीडियो के साथ। और ये देखिए इस इसे ढक देने के बाद इसका लुक कुछ इस तरीके से आता है। ढेर सारे कपड़े इसमें आ गए हैं।